अगर ये चीज़ें आपके दिमाग में घूम रही है ना, तो क्या कंसंट्रेशन लेवल बनेगा? हंड्रेड परसेंट तो कभी भी नहीं बन पाएगा। So in yesterday's video there was a beautiful comment. किसी बच्चे ने लिखा था कि किसी और को मत देखो जब आप अपनी प्रेपरेशन कर रहे हो। First of all we are very lucky कि IELTS में कंपटीशन नहीं है। इसमें ये नहीं है कि टॉप फिफ्टी को वीज़ा दिया जाएगा या सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड स्टूडेंट्स जो टॉप के हैं इस पर्टिकुलर सिटी में वो अप्लाई कर सकते हैं। नहीं, नहीं है ना, तो फिर क्यों फालतू का कंपटीशन आप खुद लेके आ रहे हो कि यार वो वाला लड़का चला गया, मेरा ये रिश्तेदार चला गया, लेकिन मैं रह गया। तो ये चीज़ बड़ी डीमोटिवेटिंग है अगर हम किसी के साथ मतलब ज़बरदस्ती कंपटीशन ले रहे हैं कि यार मैं क्यों नहीं जा पा रहा। अगर कभी-कभी फेलियर होता तो हम उससे सीख सकते हैं। You just need to focus on your goals. चाहे एग्जाम एक मंथ में होता, चाहे दो मंथ में, चाहे तीन मंथ बाद दे रहे हो, लेकिन ये कॉन्फिडेंस आप में ज़रूर होना चाहिए कि मैंने जितना भी टाइम प्रेपरेशन करी है मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। जब मैंने टीच करना स्टार्ट करा था तब मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स देखे थे कि सर मेरा दोस्त तो अभी सरी में है, मेरा दोस्त अभी ब्रैम्पटन में है, मेरी फ्रेंड टोरंटो में है। कंसंट्रेशन लेवल हंड्रेड परसेंट रखने के लिए ये सभी चीज़ों को अवॉइड करना पड़ेगा। अगर ये चीज़ें आपके दिमाग में घूम रही है ना, तो क्या कंसंट्रेशन लेवल बनेगा? हंड्रेड परसेंट तो कभी भी नहीं बन पाएगा। बात सारी टिकी है परसेंटेज पे कि आप कितने परसेंट फोकस कर पा रहे हो। जैसे टास्क टू में आइडियाज़ होते हैं ना, एक तो आइडिया होता है हंड्रेड परसेंट रेलेवेंट, कुछ आइडियाज़ होते हैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट रेलेवेंट होते हैं। सेम चीज़ यहाँ पे है। Don't look for the useless competition. इस कंपटीशन का तो कोई मेल ही नहीं है किसी से, ठीक है। मल्लो मल्ली कंपटीशन मत करो, ज़बरदस्ती कंपटीशन मत करो। इसमें नहीं है तो बढ़िया, सबसे बेस्ट चीज़ है। Just think about yourself, be selfish, just focus on yourself. एक अपना अच्छा सा स्केड्यूल बनाओ, फॉलो करो उसको, कंसिस्टेंट रहो डेली, वो चीज़ फॉलो करो, इंप्रूवमेंट क्यों नहीं होगी, डेफिनेटली होगी। और अगर बिलीव करना ना तो रिजल्ट पे बाद में बिलीव करो, पहले प्रोसेस पे बिलीव करो। प्रोसेस इन द सेंस जिस चीज़ पे आप प्रैक्टिस कर रहे हो, जो चीज़ आप फॉलो कर रहे हो, दैट इज़ द प्रोसेस. उस पर बिलीव करो, रिजल्ट ऑटोमेटिकली आ जाएगा। पहले ही फल की चिंता मत करो।